छत्तीसगढ़ के dhamtari जिले में आए दिन हाथियों का आतंक देखने को मिलता है। अब एक बार फिर केरेगांव रेंज में 3 दंतैल हाथियों के आने से ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। हालांकि वन विभाग ने मोर्चा संभाल लिया है और ग्रामीणों को अलर्ट रहने को कहा है। ये हाथी फसलों को नुकसान पहुंचाने के साथ ही घरों को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं।
हाथी ला लगभग 3 साल हो गए लगातार आना जाना करत है। जब हाथी हमार गांव में आते तो हमार गांव के जनता मन ला बहुत बड़े परेशानी के सामना करे पड़थे।
वो हाथी हा कुछ ये करा ये करिस वो कमार घर यदि करा अभी सामने में जाबी ना देखबे वो कमार मन खाए लग के हाथ धोए ला निकले रही और डराम ला पटकिस ना तो वो देखिन ते वहाँ मुहर कर आगे कथे लाइट जलत रही से। तो कुकुर मन ह बड़ कर का 3 ठन कुकुर रही ना, कुकुर मन उधे चला नहीं दी ना भूकिन। तब रहा कमार डोकरा गाँव रहा बताल जइस, तो फिर गाँव रहा के मन पूरा यही ना फटाका वटाका फोड़िन, तब फिर एदा इसने ढंग के निकल के ना वह ये रहा जइस कथे।
हमारे यहाँ गांव में अभी पिछले 2-3 दिन पहले 4 तारीख दिन रविवार को वो हाथी आए रही से लगभग वही 8 बजे के आसपास। तो हाथी आई तो सबसे पहली जो एक गांव से जो लगे हुए एक खेती खेत तरफ एक घर है, ओकर यहाँ के जो ड्रम अगर इसे वाला पैर से कुचल दिस और ओकर बाद फिर हमार जो खेत रही से वहाँ गिस तो खेत में जो खरही रचा रही से धान के, वो खरही ला खा दिस लगभग 20-30 भारा ला और ओकर बाद वहाँ जो पाइप जो रही से खेत में वहू ला नुकसान कर दिस।
3 ठो हाथी लगातार इस परिक्षेत्र में घूम रहा है।
जी। दंतैल हाथी है कि क्या सर?
हाँ, तीनों दंतैल हाथी है और उसका मॉनिटरिंग प्रतिदिन हमारे भी स्टाफ सर्किल वाइज हिसाब से प्रतिदिन रात भर उनको निगरानी कर रहे हैं कि किसी को फसल नुकसान हो रहा है या फिर कोई आदमी आदमी को नुकसान मत पहुंचाए, इस कारण।
जी। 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 जी।
जानकारी के मुताबिक केरेगांव रेंज के मारदापोटी, बनरौद, कुम्हड़ा और गेंद्रापारा में इन दिनों ये 3 दंतैल हाथी घूम रहे हैं और खेतों में तैयार धान की फसलों को तो नुकसान पहुंचा ही रहे हैं, साथ ही घरों में रखे सामान को भी तहस नहस कर दे रहे हैं। इससे ग्रामीणों को काफी नुकसान हो रहा है, जान पर खतरा भी मंडरा रहा है। हालांकि इलाके में वन विभाग के अधिकारी कर्मचारी तैनात हो गए हैं। गांव में मुनादी कराकर लोगों से बाहर नहीं निकलने की अपील की जा रही है, क्योंकि ये हाथी बहुत खतरनाक बताए जा रहे हैं। ये हाथी आधी रात को dhamtari से नगरी मुख्य मार्ग को पार कर मारदापोटी गांव की ओर देखे गए। इन हाथियों के लोकेशन मिलते ही हाथी निगरानी टीम ने ग्रामीणों को अलर्ट कर दिया।
बताया जा रहा है कि इन हाथियों के आने की वजह उनके लिए इस इलाके में भरपूर खाने पीने का सामान है, जिसकी वजह से ये इस इलाके को छोड़ने का नाम नहीं ले रहे हैं।